नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं शनिवार व्रत की कथा। तो चलिए शुरू करते हैं। एक दिन सूर्य, चंद्रमा, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि, राहु और केतु इन नव ग्रहों में आपस में झगड़ा हो गया। इनका झगड़ा इस बात को लेकर हुआ कि हम सब में से सबसे ज्यादा उत्तम और महान कौन है। सभी अपने आप को महान बोल रहे थे। जब वे आपस में कोई निर्णय ना कर पाए तभी सभी इकट्ठे हो इंद्रदेव के पास गए और उनसे बोलने लगे कि आप ये निर्णय कीजिए कि हम सब में से महान कौन है। इंद्रदेव ने विचार किया कि अगर वो किसी एक को महान बोलेंगे तो बाकी के सभी ग्रह उनसे निराश हो जाएंगे। इसीलिए उन्होंने सभी से हाथ जोड़कर प्रार्थना की और बोलने लगे कि हे देवजनों, इस समय धरती पर राजा विक्रमादित्य राज करते हैं। आप सभी उनके पास जाइए, वह बड़े ही न्यायप्रिय राजा हैं। सभी देवता विक्रमादित्य के दरबार में पहुंचे और अपना प्रश्न राजा के सामने रखा। उनकी बात सुनकर राजा बड़े दुविधा में पड़ गए और सोचने लगे कि अब मैं किसको सबसे बड़ा और किसको सबसे छोटा बोलूं। वह सोचने लगे कि मैं जिसे सबसे छोटा बोलूंगा वह निराश होगा। इसीलिए उन्होंने उनका झगड़ा खत्म करने के लिए एक तरकीब सोची। उन्होंने सोना, चांदी, कांसी, पीतल, शीशा, राख, जिस्त, अभ्रक, लोहा इन सभी नौ चीजों से नौ सिंहासन बनवाए और सभी सिंहासनों को उनके क्रम में, जैसे सोने को सबसे आगे और लोहे वाले सिंहासन को सबसे पीछे लगा दिया गया। इसके बाद राजा ने सभी ग्रहों को बोला, आप सभी अपने अपने सिंहासनों पर विराजमान हो जाइए। जिसका सिंहासन सबसे आगे है वह सबसे महान और जिसका सिंहासन सबसे पीछे है वह सबसे छोटा है। लोहे का आसन सबसे बाद में था, वह शनिदेव का आसन था। इसीलिए शनिदेव समझ गए कि राजा ने मुझे सबसे छोटा बना दिया, इसीलिए वे गुस्से में बोलने लगे, हे राजन, तुम मेरे पराक्रम को नहीं जानते। सूर्य एक राशि में एक महीना, चंद्रमा सिर्फ दो दिन, मंगल डेढ़ महीना, बृहस्पति तेरह महीने, बुध और शुक्र एक एक महीना और राहु और केतु उल्टे चलते हुए केवल अठारह महीने तक एक राशि में रहते हैं। किंतु मैं एक राशि में ढाई से साढ़े सात साल तक रहता हूँ। हे राजन, रामचंद्र जी पर जब मेरी साढ़ सती आई तो उनको वनवास हो गया। रावण पर जब मेरी साढ़ सती आई तो रावण के वंश का नाश हो गया। इसीलिए अब तुम सावधान रहना। राजा बोलने लगे, जो किस्मत में होगा देखा जाएगा। शनिदेव बहुत ही गुस्से से वहां से चले गए।
समय के अनुसार राजा विक्रमादित्य पर साढ़ सती आई। शनिदेव घोड़ों के सौदागर बनकर राजा विक्रमादित्य की राजधानी उज्जैन में आए। जब राजा ने घोड़ों के सौदागर के आने की बात सुनी, तब उसने अपने अश्वपाल को सबसे बढ़िया और नस्ल के घोड़े चुनने के लिए भेजा। अश्वपाल द्वारा चुने गए घोड़ों में से एक घोड़ा इतना सुंदर था कि राजा का मन उसकी सवारी करने के लिए ललचा गया। राजा के घोड़े की पीठ पर चढ़ते ही घोड़ा हवा से बातें करते हुआ उसे एक घने जंगल में ले गया और राजा को वहीं छोड़ अलोप हो गया। इसके बाद राजा जंगल में अकेला ही घूमता रहा। भटकते भटकते उसे एक गवाला मिला। प्यास से दुखी हुए राजा को उसने पानी पिलाया। खुश होकर राजा ने उसे अपनी अंगूठी दी। इसके बाद राजा एक नगर में पहुंचा, जहां पर उसकी मुलाकात एक सेठ से हुई। सेठ ने उसे भूखा प्यासा देख खाना खिलाया और दुकान के एक कोने में बैठने के लिए बोल दिया। शनिदेव महाराज की कृपा से उस दिन सेठ को बहुत आमदनी हुई। राजा को भाग्यवान जानकर वह अपने घर पर ले गया। जिस वक्त राजा भोजन कर रहा था, वह कमरे में अकेला था और उस कमरे में एक खूंटी पर एक नौलखा हार लटक रहा था। राजा ने देखा कि वह खूंटी उस हार को निगल रही थी। कुछ देर बाद सेठ कमरे में आया और खूंटी पर हार को ना देखकर उसने राजा को चोरी के अपराध नगर के न्यायपति की सेवा में हाजिर कर दिया। सारी स्थिति को सोच समझकर न्यायपति ने राजा के दोनों हाथ पैर काटकर चौरंगिया बना देने का फैसला सुना दिया। न्यायपति के आदेश अनुसार जब राजा को चौरंगिया बना दिया गया, तब उस नगर के एक तेली को राजा पर दया आ गई। वह उसे अपने घर ले गया। तेली ने उसकी दवा दारू कर उसे इस योग्य बना दिया कि वह कोल्हू के पीछे बैठ जाने पर अपनी आवाज से बैलों को आगे बढ़ा सके। इसी तरह समय गुजरता गया। साढ़ सती बीतने में कुछ ही समय बचा था कि एक दिन राजा वर्षा ऋतु में मल्हार राग गान करने लगा। रात की खामोशी में उसकी मनमोहक आवाज राजकुमारी के कानों में पड़ी। इतनी सुरीली आवाज सुनकर वह उस रागी पर मोहित हो गई। उसने अपनी दासियों को भेजकर उसका पता लगवा लिया। रागी चौरंगिया है सुनकर राजकुमारी ने प्रण लिया कि अगर शादी करेगी तो उसी रागी से करेगी, वरना जीवन भर कुंवारी रहेगी। इसीलिए वह आसन पट्टी लेकर लेट गई। राजा रानी को यह बात पता चलते उन्होंने अपनी पुत्री को बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन राजकुमारी अपने प्रण पर अड़ी रही। मजबूर होकर राजा रानी को राजकुमारी की बात माननी पड़ी। तेली को बुलाकर राजा ने उससे कहा कि वह चौरंगिया की शादी का इंतजाम करे, क्योंकि राजा राजकुमारी की शादी उसके साथ करने का फैसला कर चुके हैं।
पहले उस तेली को लगा कि राजा मजाक कर रहा है, पर जब राजा ने सख्ती से आदेश दिया तब उसने चौरंगिया की शादी का सारा इंतजाम कर दिया। शुभ मुहूर्त देखकर राजपुरोहित ने राजकुमारी और चौरंगिया का विवाह कर दिया। यह साढ़ सती की अंतिम राशि थी। उस रात आधा समां बीतने पर चौरंगिया को Shani Dev Maharaj ने सपने में दर्शन दिए और बोले, हे राजन, आपने मुझे छोटा जानने की सजा पा ली है। आशा है अब आपको सब समझ आ गया होगा। राजा ने हाथ जोड़ Shani Dev Maharaj से क्षमा मांगते हुए उनसे विनती की कि जैसा दुख आपने मुझे दिया है, भविष्य में ऐसा दुख कभी किसी को मत देना। Shani Dev Maharaj ने उसकी प्रार्थना को स्वीकार किया और उसे बोला कि व्यक्ति के सुख और दुख उसके कर्म के अनुसार निर्धारित होंगे। आँख खुलने पर चौरंगिया ने देखा कि उसके दोनों हाथ और दोनों पैर बिल्कुल ठीक हो चुके हैं। वह बिल्कुल ठीक हो चुका है। सुबह उठकर जब राजकुमारी ने अपने पति को पूर्ण स्वच्छ रूप में देखा तब उसकी खुशी का कोई ठिकाना न रहा। राजा भी अपने जवाई को ठीक देखकर बहुत खुश हुआ और जब उसे ये बात पता चली कि उसका जवाई उज्जैन का राजा विक्रमादित्य है तब उसे अपनी किस्मत पर मान हुआ। जब यह समाचार उस नगर के सेठ को मिला तब वह सेठ विक्रमादित्य के पैरों में आकर उनसे क्षमा मांगने लगा और बड़े ही आदर सम्मान से उनको अपने घर पर लेकर गया। राजा विक्रमादित्य उसी कमरे में भोजन करने के लिए तैयार हुए जिस कमरे में खुटी ने हार को निगला था। जब राजा खाना खा रहा था तब लोगों ने देखा कि खुटी हार को बाहर निकाल रही है। यह देख नगर के सेठ ने अपनी कन्या श्री कबरी का विवाह भी राजा विक्रमादित्य के साथ बड़ी धूमधाम से कर दिया। कुछ दिन बाद जब राजा अपनी राजधानी वापस आए तब लोगों ने उनका स्वागत किया। दोबारा राज्य प्राप्त करने के बाद राजा विक्रमादित्य ने पूरे राज्य में यह ऐलान कर दिया कि कोई भी Shani Dev Maharaj को छोटा न कहे। Shani Dev Maharaj की सच्चे मन से पूजा करे, उनका व्रत और कथा करे। सो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।